अब फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दो हॉर्न का वायरिंग कनेक्शन है। यहाँ पे जो कटआउट है उसमें से वायरिंग कनेक्शन हमें बताया है, जो लाल कलर है और येलो कलर, लाल कलर है और ग्रीन कलर। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोनों वायरिंग कनेक्शन यहाँ पे कंप्लीट दिया हुआ है। ये इग्निशन लॉक में और ये बॉडी पे अर्थिंग जाएगा और ये जो हमारा हॉर्न लगा है, हमारी स्विच है हॉर्न की, उसमें जाएगा और ऐसे फिटिंग होगा। आप इसके बॉक्स पे भी देख सकते हो कि वायरिंग कनेक्शन कैसे होता है वो सब। तो फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हो बॉक्स पे जो वायरिंग डायग्राम दिया है उसमें जो कटआउट है वो चार वायर का कटआउट है, जिसमें ब्लैक, रेड, ग्रीन और ब्लू चार वायर दिए हैं। जो रेड वाला वायर जो इग्निशन लॉक में आउटपुट देता है उसमें से बाहर पावर सप्लाई होता है जो हॉर्न पे जाता है, और ग्रीन कलर का जो वायर है वो हॉर्न की दूसरी पिन में अर्थिंग देता है। ब्लैक कलर का वायर है जो बॉडी पे अर्थिंग देता है और ब्लू कलर का वायर है जो हॉर्न की स्विच में से हरी नीला वायर आता है उसके साथ कनेक्शन होता है। तो फ्रेंड फिटिंग शुरू करते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे स्प्लेंडर बाइक है और स्प्लेंडर बाइक में लेफ़्ट साइड में लेग गार्ड के बोल्ट ऊपर हमने एक हॉर्न फिट कर दिया है। अब राइट साइड वाला फिटिंग करते हैं। तो फ्रेंड आप जब फिटिंग करते हैं तो दो बात याद रखिएगा, एक उसका जो लेग गार्ड है उस पर जो हॉर्न फिट करते हो वो मजगार्ड से थोड़ा दूर होना चाहिए, ताकि जब भी जंपर आगे के जंपिंग करते हैं तो उसको टच नहीं होने चाहिए, क्योंकि टच होते ही वो टूट जाएगा। दूसरी बात, हॉर्न के दोनों के जो आवाज़ बाहर निकलते हैं वो वाला हिस्सा नीचे की ओर रखिएगा, ताकि वॉश करते टाइम उसमें पानी ना जाए, पानी जाएगा तो बिगड़ जाएगा। अब ये कटआउट है, कटआउट में जैसे मैंने आपको दिखाया, यहाँ पे जो रेड वाला केबल और ग्रीन वाला जो दो पिन है वो राइट साइड के हॉर्न में लगाई है, और येलो वाला और रेड वाला जो पिन है वो लेफ़्ट साइड के हॉर्न में लगाए हैं। और इसमें जो ब्लैक वाला वायर है वो आगे के लेग गार्ड के बारह नंबर के बोल्ट पे हम इसको फिट कर देते हैं, वहाँ पे उसको अर्थिंग मिल जाएगा। वैसे किसी भी बोल्ट पे लगाओगे अर्थिंग मिल जाता है। तो फ्रेंड यहाँ पे जो लाल कलर का आपको वायर दिखता है जिसमें फ्यूज़ की एक छोटा सा बॉक्स है। वो वायरिंग जो हमें करनी है वो वाइजर के अंदर से जो लॉक का केबल होता है, वो लॉक को केबल में जो आउटपुट देता है वायर, वो आउटपुट देता है जो वायर, उसमें उसको फिट करना है। तो आप देख सकते हैं ये वायर हमने डाल दिया है। जब हम चाबी ऑन करते हैं तो आउटपुट देता है वो वायर, ब्लैक में लाल कलर की लाइन होती है। वो हमें यहाँ पे कटआउट के अंदर जो लाल कलर का वायर आता है उसके अंदर कनेक्शन देना है, और जो ब्लू कलर का वायर है वो होर्न की स्विच में से मेन पावर सप्लाई आता है जो कि हरे नीला वायर है, उसके अंदर उसको कनेक्ट करना है। उसमें कनेक्ट करते ही हमारा वायरिंग सिस्टम काम करने लगेगा और आप स्विच दबाओगे आवाज़ आपको सुनाई देगी।